हाई गाइज आप देख रहें मनी जोरी बिर्जबासी बिलॉग और फिर वो पस्ते तुम आप सभी नटखट मित्रों के सामने मेरे जितने भी सस्क्राइबर देख रहें और नॉन सस्क्राइबर जो नी है प्लीज सस्ट्राइब करें लाइक करें कमेंट करें प्लीज प्रुभु की कथा की अंदर अपनी आत्माओं से अपने हिर्दे से अपने विचारों से उस कथा की अंदर हम सब जितने भी हैं सब गूति लगाएंगे हम तो लगाई रहे हैं आप भी लगाएं अच्छी बात होगी तो ठाकुर की सामितताओं में रहने वाला इंसान कितनी वहिए कितनी वह उसके उपर कश्ट आतें कितनी वहिए उसके उपर आपती हा ती हैं लेकिन ठाक उर अपनी झा他 को पिकीना अ Wirtschaft लिए अपने हैं यह प 궁त्र याृवण को च्छा करकते निकाल के लिए तन कर्याएं ह। कोई जूट ना है फैकना रहूं सत्वतारों पे एक एक परसेंट सत्त है एंडर्ड बन परसेंट तो आज एक दिप्वि लिला है बच्पन की कृष्ण भगवान की बाल सखा की हमारे तो सखा है हम तो उनको सखा माते हैं क्रिश्ण को क्योंकि हम भी मतुरा के हैं मिरच के हैं हमने भी महां रवण किया है आनंद लिया है लिलाहे की है ठापुर जी की नित्य लिलाओं का आनंद लिया है मंदिरों की जहांकी परसाधियों के दर्सन करकर एक बार की बात थी सरी क्रिश्neys भगवाण गुटूवन चलने लगे थे यह चलते थे गुटूवन का मतला और बच्चा लोन चलता हुआ तो उनका जो नंद रानी का जो है कहल था जो निवासस स्थम था जहां वो रहते थे वो जमना के किनारी पे उपस्तिक था किनारी का मतलब इतना दूर मन लोग वीस पच्चेस फुट दोली से या तीस पैंतिस पुट तक रीवन इतना तो थुमक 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 थे चलते हुए अपने नंदे मंद्रे लड़ू गोपाल जी स्री कृ किनारे रजपड़ी रहती है रजमाने जमनाजी की जो रेतिया होती है मां रेत के वाहें रेतिया है वड़ी हुई थी ठाकुणी ले रहे हैं बुट्टी में ले भक्राइब में ले जा रहे हैं बार बार एक बार दो तो अच्छानक से उन्ही माताजी मापरिकट हो गई बच्छा माती खा सकता है क्या कोई खाएगा तो खुरो के इमाडा देगी ये मत करना गलत बात है तो सहब नटबर नागन्दन्दा लीलाओं का प्रिस्तोती करण कर रहे हैं अपनी दिब्बे वो भी अलोकिक लीला है बालपन की बात थे पतिरी ठाकुर जी ने माहें को पकड़ा हाथ में लिया बालप को मुझ से सारी मट्टी पहुची क्यों हो भाई का नहां सेट कट तुम माटी क्यों खा रहे हो मुझ खोलो मुझ खोलो मुझ खोलो मावारवार के और उम्मिटा स्कावार के माने मुझ मुक करा मुक होला बच्के का अपन को दें को जीम मुझ मुझ में होगी इंगय ग्छesz्य काने के लिए देखने के लिए इसमें घुमझ खोल दिया माति नंधरानी जीने ओ-धो-धो और और शान दयक है नंधरान के समक्ष् पूरा ब्रहमान पूरी की पूरी स्रिष्टी पूरी की पूरी काय जहां जहां उपस्तित हैं नंदरानी भी उनके मुख के अंदर कुसी पोजीशन में उसी अवस्था में नजरा रही हैं जिस अवस्था में नंदरानी जी देख रही है उनके मुख को देखो जैसे अपन टी में सोचते हैं माने देख लिया सब कुछ पूरी सुरिष्टी देख लिए इनको भुलाना पड़ेगा मा तो अफस्ताइब मा तो इसी व्यक्ति को अचानक से कुछ ऐसी चीज नजर आ जाती है जो की अश्यर चपित हो तो चौकेगा ही चौकेगा इसमें कोई बैसी बात नहीं है दिक्कत की सब चौक चाहेंगे यह समझदार होगे तो सहाब माताजी की जो उस समय जो इस्तिती थी मा कृष्ण भवान मन में सोच रहे हैं अरे इसने मेरी ब्रह्म रूप को दरसन का लियो है कृष्ण भवान मन में मनन कर रहे हैं इसने इमाने हमारी ब्रह्म रूप को द्रशाटन कर लियो है देख लियो है और अब तो मातत्र का तो भाव बूर जाएंगी भक्ति के भाव में आ जाएंगी और इनकी तो सुद्बुद बुलानी पड़ेंगी हमको कृष्ण भगवान सोसते हैं मन के अंदर तो ठाकुरजी की लीला है ठाकुरजी ने अपनी माया से कहा कि जाओ भुलाओ माया ने सब भुलाया आवरण दूर उसी पोजीशन का ध्यान रहा उसी पोजीशन का ध्यान रहा जिस पोजीशन में वो उस समय उपस्तित थे कि मुझ भूल रही है और देख रही है ये भुला दिया उनके मस्तक सिर्थ उस्तित करण को निकाल के बाहर कर दिया तो ठाकुरजी इतनी अद्बुद दिब्बिली लाहों का चिंतन मनन करते हुए इंसान इस भक्ति के सागर में कोते लगाता हुआ इस नान ध्यान करता कि कुंड़ों के अंदर इतने उथल पुथलिगा के बाग्चूद भी ठाकुरजी इसको डूबने नहीं देते हैं अपना हाथ पकड़ते हैं बहां मिकाल देते हैं ऐसे ऐसे सत्वख्त हुए हैं ऐसे ऐसे भक्त हुए हैं जिनका प्रमार में आपके सामने पुस्तुत करता हमं का परचेठ का बिंदावन में एक संथ हुआ करते थे बहुत पुराणी बात है काफी समय पुरानी वह स्री हर्दाश जी थे हुन्जी विहारी श्री हर्दास और बिंदावन गौबास तो स्री王राज जी चुरी रदार अहीं जी के अपार भक्तों Thus सब कुछ करना यह उनके मन के विचार हुआ करते थे ब्रस्त ब्रद्ध वस्ता हो चुकी थी धाकुर जी की की दरसक जाकी करने के इताई बागे ब्याली के मंतिर के भाके ब्याली का चिंचन करते दे मन करते एक बैद साथ सब態 में सथनाा है इसकत प्पोचिन भिनदा बन जाओ तो आप लो कि इतनी रखती करते थे एक दिन पर हो गए स्रीहों स्वामी उख्मारी स्वामी स्रीहा दास पुन्य भिहारी स्रीहा दास मिंदावग वास चिन तंदमन मनंद करते हूए ठाव बिमार हो गए अब उनको साम बंदिर जाना चेले चपाटे रोक रहे हैं गुरूजी मत जाओ आपका स्वास्ट ठीक नहीं है आपसे चलानी जाएगा चक्कर खाके गिर जाओगे नहीं मैं तो जाओंगा मैं तो जाओंगा निश्ठा थी कि मुझको ठाकोई का सामित पाना है सिवा करनी है ये ही करना जो जो महां उपस्ते चंदर लगाना है जो कि भी उपस्ते करना है मुझे तो करना तो अच्छानक से इतने बिमार थे तो ठाकुर जी कि किर्पा और लीला का अध्भुत जित्र है कि ठाकुर जी भक्त के लिए सत्य गटना अभी कि यह ज्यादा पुरानी ना कि इस वह सब्सक्राइब करते हैं और अभी किली कि अध्य कि एपको सुनाते हैं हमारे और इस कि अलबा को काम नाइन है तो सहाब उनको चेलों एक अपार भक्त थे उनके भी गुरुजी के सोगंध दी गुरुजी आपको मेरी सोगंध है आपकी तबे तबस्ता ऐसी नहीं है पहुंशको आप पंदिर में हम नहीं चाने देंगे आपके राजा गुरुजी बैठ गई लाखो का पृस लिए और क्या घरे हरे करेक्ष्ण हरे कृष्न कृष्ण कृष्ण हरे राम घरे कि माला जप रहे हैं ठागो की औह्युक की मेरे कूझ कूंछड कूंछ पूल नहीं पाएतीति कि मेरा स्वास्त इतना नहीं है कि चलके आपके मंदिर तक भूसकों स्री हर्दाजी कहते हैं अपने मन में मैं सत्ध बता रहा हूँ जो आज से दिका की अ मंदिर है यह बाद में बना है पहले जो मंदिर में बना हुआ है टटिया इस्थान के ऊपर वो मंदिर स्वेंबु है जो मूर्ति है तो ठाकुर जी की मूर्ति साक्षान स्री कृष्ण भगवान बाल रूप में अपने तेड़ी टांग बंसी वजाते हूं पस्कित हो गए तो यह भक्ति का परिमार अपने प्रक्ते के लिए चले आए कि वेरा भक्त परेशान है परेशानियों में गिरा हुआ है यह नहीं आ सकता है मुस्तक निष्टा सक्थ है यह घटना ठाकुर जी अपनी स्वहिं के रूप में साक्षा जैसे मैं हूं ऐसा कुल मूरती नहीं थी उस समय ऐसे रूप में टेड़ी टांग बंसरी बजाते हूं नटवर नागननन्दा आपस्ते ठाकुर ज कुल मिला के बाद यह है तो प्रिकट हो गई पांके विहारी नंदा हर दिल में रबन करने के लिए जो भी एक भारूं को देखता है ऐसा मग्द मुग्द हो जाता है श्री ढाकुर जी को देखते के साथी सारे कल पुनाय बचार लेंबो बनी जो भी फरारी जो जो उनकी मन में अविलासा है सब चुड़ यादि देखो यह सब अविलासा इसी संसार की है यह उपर काम नहीं सब्सक्राइब करना ही पड़ेगा धन दौलत माया इसी लोग की है अपना धाकुर जी कहता है अब कथा में चलते हैं यह तो बहुत रूमी चर्चा हो जाएगी आप कोगे क्या है तो ठाकुर जी ट्रिकट हो गए अपने साप्षा नटवर नागर रूप भालपर की में उनकी चर्डों में किरेए भूज मारा चड़ाई और ठाकुर जी ने कहा कि आज से मेरा एक बिग्र है एक बिग्रे माने कि मेरा एक प्रुस्तोती करण मेरी एक मूर्ती आपके समीद कि इसी मंदिर में रहेगी आपको कहीं जाने की आवश्यक्ता नहीं है जब तक आप इस लोग में हो कि तरो नित्यलियम से सिवा देखो कैसे हैं भक्त के बहुमें भक्त के बसमें है भगवान तो इस साथ शाथ है प्रिकट हो गए नटवन्ना का नंदा लीला धारी चंदा सिर्पिष्ण भगवान तेजिटांग वाले नागर रुस्तोती करण हो गया उनका मंदिर बना आज भी वो मंदिर टट्याइस्थान के उपर बिंदाबन में बना हुआ है नित नियम से आज भी उस मंदिर की अंदर इलेक्ट्रिक्स आइटम की कोई प्रुस्तुती करण आपको समक्षक उपस्तित भी नहीं होगा जो दिप जो जलती है स्रीहरदाज जी की समय से चली आ रही है लाइट नहीं है ठाकुर जी की जड़नी हाथ वाला रस्ते से चलाने वाला जो पंखाना एक अपड़े का उससे चपकना चलता है दीपक में घी डालकर ही उजाला प्रकास होता है महां और एक और अदबुद लीला है महां पर ठाकुर जी को गुलाब के इत्र चड़ाने को रिवाज है और एक है यह नहीं ुकि ठाकुर की मंदिर में नहीं आपने अगर उस इत्र को गुरू जी की एसी सिद्धी थी जो भी मंदिर ठाकुर जी का है लिला लगाई को गुलाब के रिषिक आगर वह उना का दीओ थाकुर जी को यह यह दूर से 5-20 जूरसी ठाकुर जी को चड़ा दिया तो जिस दु जुकाओं हुए अपने साथ यहां पहुंच होगे वह लग गई आपकी समझ लो कि ठाकुर्ण ने आपकी सेवा सुविकार करते हैं आज भी मुमंदिर उपस्तित हैं तट्या इस्थां के नाम से प्रिक्यात है आज भी उनके चेले स्री हर्दाजी के बैठते हैं और एक ही ज जोड़ा आप या कोई अपने मन कढ़नत कहानी नहीं है अगर ऐसा लगता है तो आप भी कभी बिंदा बन जाएं तो और हमन्डी थी कि दर्शन करना जो मैं बोला वही प्रुस्विती करण होगा आपके समक्ष बहुत चेले हैं उनके भी बहुत चेले हैं उज्यकोटी के स संत हैं बहुत भड़ियागी बाधन करते हैं बजाते हैं तो अकबर की लांसा भड़ गई वर लाओ उनको हमारी दर्वार में अम उनको रख लेंगे नौ रतनों में से एक रतन तान सेंट भी थे जैसा नौ रतन कह रहा है आठ हमारा तन मालो या पहरा ना पना रतन मालो य तो राजा तो ग्यान दे गई देगा जार इतना वड़ा ग्यानी भी कह रहा है कि उन्हों से उपर के बैठी हुए है बिंदावन में रहते हैं स्री हर्दाज जी नाम है अकबर ने कहा जाओ संदे सलगा का राजाओ स्री हर्दाज जी के पास यक्वन्य दिल्ली बुलाया है स्री हर्दाज जी के पास से लिचारे है तांसेन भी गुरू जी चलिएगा राजा साब ने बुलाया है जलाल उन्दीन अकबर महुम्मद ने बुलाया है मारे वह एंत्टावजा धष्था थे हैं कि थाकरी सब्सक्लाद कि सब्सक्राद devoted है टाकुरजा मेकर भी लिए Assange नमारा तो राजा ये है, जो राजाओं का राजा है, परविधा परविश्वर स्री कृष्ण राधा स्वाइबू, राधा जी की सखी थे, स्री हर्दाज जी भी, स्री हर्दाज जी भी उच्छो कोटी के सब्थ थे, अखबर के पास सहनिक लोट के चले गए, अखबर के पास सहनिक जाके बोले, तांसें बोले, इसाब उन्होंने आने से आपका आग्रे सुईकाल नहीं किया है वो लिए जिसको भी सुनना है ठाकुर जी की जो मैं भक्ति करूँगा तो आके का थन कथन मनन उसका चिंतन कर सकते हैं अख़बर को गुस्सा आ गया मेरी बात कैसे कट्डाली राजा थे राला कर तो पल पल में चाथा आये गुश्छा पहुच भई तो खेटें भई सनुतों का तो खेली निराला है तान सेंजी कहते हैं एक बार चलके सुन तो लो इका कथन उनका मन तो ठाकुर जी के पास पहुचते हैं जाते हैं अख़बर अख़बने पुरी सैंदभल के साथ में चल रहे हैं बिन दावन की ओर दिरली से पहुच गई जहां इस्थान पर रहा करते थे स्रीहर्दाज जी रमन नेती की पास रमन नेती नहीं बिन दावन में टटिया स्थान के उपर पहुच गई पहुचने के बाद अकवाई जी ग पूले सुनाओ, आगे आओं मैं आपने काथा ना मेरे पास आओगे तब सुनाओंगा, वो इस देना यह हूं ठाकुर जी भक्ति करेंगे तो हम आपको इसका मिश्रिशन सुना रेंगे, तो औरे भईया, अभी तो समय कर चुका है, सुबह होगा, कारिक्रब अब चार वजे घाकुर की भी हम देने केंगे जब भक्ति, जब सुनना और इस अहाब अकबर फिर कहया, आजर अथान शैंशन से रेंगे, क्या है रोए भाईया, ऐसार शितर वई राजा हाति Проमतान शैंशन कहते वही, अंत है उच्छ गोटी के, संगीत कार है उच्छ गोटी के, सब इस दिए है कि तो सांप सुवए रात नीन नी आई कमरी में चक्कर घाट वहल कर दिए एधर से उदर उदर से उदर दर दर चक्कर पे चक कर रोड़ के च्ञार बज़ गए सुबें के चार बज गई सब्सके क्या या दो कि अवक आगे स्री हटाची के समीप मंधिर में महा ऐसा आनंद का वाता वाटा क्या मधुरतान क्या मधूली क्या भक्ति क्या रमन क्या कथं क्या मंत्त अब कुस्त आरंदित लगाओ अब नवक्रत्स्टमें रटत्रों इसे एक रतन अठाए ये रतन रखुंता हुआ तो हो गया पूरा प्रफू की इस पाद की उनकी स्री अधाज जी अब साब अख़वर जी उनके आगे पीछे चकल लगाए स्री अधाज जी के पास पहुचते हैं कि गुरुजी आपसे आग रहे हैं कि आप दिल्ली चलिए और हमारी दर्वार में बिराजिये महा संगीत हम आ संगीत सुनाइंगे तो बहुत भारतलाप हुआ समझाया तो गुरुजी मैं आपको कुछ देना चाहता हूं आप ग्रहण कीजिए तो ठीक है भई तो लालसा है तो देने की तो यवली जमना के कनारे मेरा एक चपूत्रा है वो टूटा हुआ हुआ है अलतलि की पर चाहरा हुआ तो इसका कोण जणगे आ है आप जाके इसके और हनी का जैण टेटमेंट करवादो अंधीक्र है ने ओर ठोन मोके सिंचित मांगीया आपने राज ज संपांगते इंजका कान और देख उक हान से पढम होजहिए जहां पर वो बैटकर सिहरदाज जी जम्ना किनारे ठागुर जी की भक्ती का रमन करते थे, किंतन करते थे, मनन करते थे, उच चबूत्रे पे पहुच गई, अख़वर में देखा, देखते के साथी अख़वर की फोप्रिय नौट हो गई, ऐसी ऐसी जवारातें, ऐसे ऐसे ही वस्तित थे उस चबूत्रे का, जो कौन ही पे, अगर अकवर ने मन में मनन किया, अरे भया, ये तो खेलिया लगे, तो लीला चल नहीं है, ताल सेंगी तो जानते थे, क्या होगा, गमन्ड तो उनना था, अकवर का, गमन्ड, तो अकवर, वो, अब अकवर कैसा, मेने तो बो माल, सब मिलाइए, सब डूमल लिया, अकवर आ गया, हार के, हुरुजी मुझे छमा कर देना, मुझसे गलती हो गई, मैं आपका ये कार्रे नहीं कर सकता, और उसके अलावा कुछ, बोले, इसकी कोई आवशक्ता नहीं है, जिस प्रिकार से, देखो, क्या समझाया है, अकव तो इस प्रिकार से, मैं कैसे तुम्हारे से दिली चलता हूं, क्योंकि मैं तो इस जमुत्रे से जुड़ा हूँ, और इस ठाकुर की आत्मा से आत्मा चोड़ी होगी है, तो मैं कैसे छोड़ के आ जाओं, तो मुझे यही रहने दो, मुझे अपनी रमन में रहने दो, पंधरों में धाकोई की कि वैयां के अंदर गलवाई लगाई अकवर जी ने चरणांत विंदे की रजबने वस्तप्पे लगाई जब भी उनका मन करता था स्रिहाद्धाजी का संगीत का गानन सुनने के लिए उनका रमन करने के लिए तो विंदावन टटिया इस्थान के न बंद्धन तो कि थ्रकुलक की भकति को न छोड़ना उसी में अकिन्य घृ भककति को न चोड़ना यह लोव है माया है यह तो अपनी ओर आकशित करती है लेकिन जो सच्चा होता है और दिल का अच्छा होता है वो यह देखता है जंदन है बंदन है इसको काटो और अपनी भक्ति दुद नियम से करो रस्त में भी रहो रहमण से रहो नित्य नियम से आदा घंटा एक घंटा ठाठा को जीए ना ना दोने के बाद में एक माला चप लिया घरो आनन्दाएगा सर्व सुख संपन्नता से प्राप्त हो जाएगा आप सभी योगों जो इस चीज का चिंतन कथन मनन करते हुए चलेंगे तो आज की दिव्य प्रस्ततियों में से एक प्रस्तति है भक्ती का परिमार्त और मातेश्वरी नंदरानी को स्री कृष्ण भगवान ने बाले काल में ज्यान प्राप्त कराया कि मैं ब्रह्म हूँ लेकिन इस ब्रह्म में मत रहो ब्रह्म मत समझो मुझे को मुझे अपना ही समझो सखा समझो जो भी समझो ठाकुर जी को इस चीज़ बताता हूँ ठाकुर जी को कभी भगवान समझ के मत भजना मिलेंगे नहीं मित्र बना लेना सखा बना लेना साथी बना लेना गुरू बना लेना तो इस चिंतन का मनन करते हुए चलोगी ना तो ठाकुर मिल जाएगा भगवान समझ के पूज होगी जीवन लग जाएगा उनकी परिचे उसका परिमार उसका परिमार और उसका परिचे उपस्तित नहीं हो पाएगा, आपके समक्च किसी ना किसी मात्य हमसे उनको गुरू बनाओ, सिस्से नहीं, सिस्से तो खुद बनो, गुरू बनाओ, सखा बनाओ, मित्र बनाओ, भाई बनाओ, बंदू बनाओ, कुछ भी कि अपना मित्र समझ के सिवा करते मेरे सखा है कि उनके चैनलों का खथल करता हूं राधा तुर बड़ भाग लिए कौन तपस्या की वह तीन लोग टारं तरं सब देरे आधी अब भी मैं आग बंदे करके दर्शन कर रहा हूं स्री किष्ण भगवान राधा के साथ शातकार के सामने प्रस्तुत हो रहे हैं जिसका अब लोकर ने कर सकता आपके समझे आप उस भक्ति को जब पाओगे ठाकुर की किरपा आपके आसीस का हाथ का असिरवाद आपके समझ होगा तो सब की आप घर बैठे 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 प्राफ तो यह तो यहां तक सीवित है और यह अब ह है जिस प्रकार से सेरी का भुजन होता है पोशा करने के लिए ऐसे ही अपनी आत्मा का भोजन है वक्त जिससे आत्मने पल मिलता है थ है निश्टा मिलती है पावर आती है आदमी पावर उसका तेज उसके चेहरे पे विद्वान होने लगता है जैसे कि एक दीपा होता है उसके अंदर घी डला हुआ है तो प्रचलित अग्मुश में से उजपन होती है और जैसे इक दीपा में से घी चला जाता है तो दीरे दीरे डिम हो जाती है तो ये भक्ती और तुकू की सानितिता ये आत्मा का ग्यान है आत्मा का घुजन है जिससे कि आदमी में उर्जा तेज प्रज़ का प्रवाइत होता है बोलने की जो शैली होती है जो दिब्बिता होती है जो अलोकिता होती है जो प्रुस्तुति करन होता है जो आदमी को किसी भी आदमी को अपनी भातों से आकर्शित करने वाला होता है, खेशने वाला होता है, वो सब आत्मा से ही प्राफ्त होता है, जो हम बोल रहे हैं, वो भी ठाकों की सानित दिता है, वो उनकी किरपा है, उनकी दिल पिता है, उनकी अलोपिता है, उनका परिमार है, तो आज मेरे दोस सभी बनें मेरे पास को सभी ओंग है मेरे दोस्तों में तो ठाकुल का हाथ मेरे सिर्ग पर हो और आपका सिर्वाद हो आपकी किर्पा हो मेरे दोस्तों आपका भाई हूँ आपका सखा हूँ आपका कुछ हूँ जो की समस्ते हूँ मेरे पास से इस समय जो पस्तिते में वो ही दे सकता हूँ प्रभु का ध्यान करो पूझा करो रमन करो उसी के आनंद लो प्रभु की भक्ती में होते लगाओ मैं क्या बोलूगा किसी में कुछ जिग्या सुझा में कसी पूंच नहीं करता जब तक था प्रभु का अशिर बाद है मेरे पास तो बस यहीं चाहिए है कि सबानंद से रहे हैं मनं से रहें मेरी तो यह भापना होगी अप्रुभु की सानित दताओं में रहें मैं तो जलेंगे की अपका सब्सक्राइब प्रभु का ही चित्र न देखता हूं आप को तो मैं ज्यानता नहीं कि कौन-कौन मेरे साथ जोड़े हुए हैं इस कथा को सुनने वाले जितने भी लोग होंगे जो सुनते होंगे ना उन पर प्रभु का कुन आचे व्लाद बरसेगा जाओ मैंने वर्ति हाया आज आनंद लो किसी से में बोली भी नी सकता हूं में चलो जैसी आराम जै राजा राम अच्छा लगा हो तो लाहिक करें कमेंट करें शेयर करें बच्चा हूं अपना असल बात बनाके रखियों मेरे उपर जैसी आराम